कि नरवाना में इस बार क्या माहौल लग रहा है आपको, bjp का, कांग्रेस का, किस हिसाब से, या फिर जेजेपी मजबूत दिखाई दे रही है?
मेन जो लड़ाई है कांग्रेस और bjp की लड़ाई है। हाँ, नरवाना के अंदर इंडियन नेशनल लोकदल का भी कुछ ना कुछ बात हो सकती है।
उचाना विधानसभा सीट की बात करेंगे सर।
हॉट विधानसभा सीट है, बिल्कुल गर्म रही पूरे पांच साल।
बिल्कुल, हाँ, हम्म
उचाना से एमएलए बने दुष्यंत चौटाला, चुनाव हारी प्रेमलता।
हम्म।
लड़ाई है दुष्यंत चौटाला और बृजेंद्र सिंह की। अगर इन दोनों की लड़ाई पहले बात बताऊं तो मुझे लगता है कि बृजेंद्र सिंह बहुत हावी हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana और मैं किरण शर्मा। देखिए, पूरे हरियाणा में इस समय विधानसभा चुनावों का माहौल बना हुआ है। कल से नामांकन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, यानी 5 सितंबर से, और 12 सितंबर तक ये चलेगा। इसके बाद अभी फिलहाल अगर देखें तो पूरे हरियाणा में bjp के उम्मीदवारों को लेकर बहुत सस्पेंस बना हुआ है कि आखिर इस बार bjp किनको मैदान में उतारने जा रही है। इस चुनावी चर्चा में मेरे साथ मौजूद हैं Desh Rojana के प्रधान संपादक संजय मग्गू जी। और आज इस चुनावी चर्चा में ये तो हम रोज ही आपको हर एक नए जिले के बारे में, जो हरियाणा में चुनावी माहौल कैसा चल रहा है उसके बारे में बताते रहते हैं, लेकिन आज हम चर्चा करने जा रहे हैं जींद जिले की कि आखिर जींद में चुनावी समीकरण क्या है और राजनीतिक माहौल वहां का कैसा बना हुआ है। जींद एक ऐसी हरियाणा की महत्वपूर्ण सीट है जो न केवल राजनीतिक बल्कि धार्मिक नजरिए से भी बेहद महत्व रखती है। जींद के पांडु पिंडारा का बेहद महत्व कहा जाता है कि वहां पांडवों ने अपने पितरों का पिंडदान किया था। और आज हम जींद में चुनावों का क्या माहौल चल रहा है, क्या लग रहा है इस बार bjp का कमल खिलेगा या नहीं, इसकी चर्चा करेंगे। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
किरण, जब तुमने कहा कि जींद की पांडु पिंडारा और तुमने कहा कि पांडवों ने पिंडदान किया था, जब भी कभी कौरव पांडव और महाभारत का जिक्र आ जाएगा तो राजनीति तो खुद ब खुद आ जाएगी।
जी। जी। हम्म।
यानी कि महाभारत और गीता जो है वो हमारे राजनीति का द्योतक है। राजनीति कैसे होती है, भगवान कृष्ण ने बताया उसके अंदर कि राजनीति में क्या करना चाहिए, राज की नीति कौन सी हो।
हम्म।
अब तुमने बात की पॉलिटिकल महत्व की। जींद का पॉलिटिकल महत्व ये है कि चौधरी देवीलाल कहा करते थे कि अगर नेता बनना है तो जींद जाओ या भिवानी जाओ, यानी कि दोनों ऐसे जिले हैं जहां से पॉलिटिकल पारा एकदम से हाइप लेता है।
हम्म। जी।
जींद का जो सिनेरियो है, तीन लोकसभा सीटों को जींद बांटता है। एकमात्र अकेला जिला पूरे हरियाणा में है कि जिसमें तीन लोकसभा की सीटें हैं।
हम्म।
देखिए, जींद की तीन विधानसभा सीटें हैं, जींद, सफीदों और जुलाना। ये आती हैं सोनीपत लोकसभा में।
जी।
नरवाना रिजर्व सीट है वहाँ की, वो आती है सिरसा लोकसभा में। और उचाना यहाँ की हॉट सीट रहती है हमेशा, वो आती है हिसार लोकसभा में।
हम्म।
इन पांच लोकसभा जो विधानसभा सीटें हैं जींद जिले की, जो पिछला चुनाव हुआ 2019 का विधानसभा चुनाव, तीन विधानसभा सीटें जीजेपी ने जीती, उचाना जीती, जुलाना जीती और तीसरी नरवाना जीती।
जी।
एक सीट जीती bjp ने, जींद की डॉक्टर कृष्ण मिड्डा जीते, और एक जीत सफीदों की सीट पर कांग्रेस जीती, सुभाष गैंगोली, सुभाष देशवाल वो बने।
हम्म।
आगे का अगर माहौल देखें तो इन्हीं पांचों विधानसभा सीटों पर क्या माहौल रह सकता है। अभी तुमने कहा था कि bjp की सीटों को लेकर क्यूरियोसिटी है, जितनी bjp को लेके उतनी कांग्रेस को लेके है।
जी। हम्म।
लोग देख रहे हैं bjp की कब आएगी, कांग्रेस की कब आएगी। कांग्रेस का एक अलायंस की बात और चल पड़ी है, और मेन बात यह कि इसके अंदर भी जींद का पार्ट है। जो अलायंस होने जा रहा है आम आदमी और पार्टी और कांग्रेस का, मेरी जानकारी है कि पांच सीटों पर अलायंस हो गया है।
जी।
जी
चर्चा भी चल रही थी कि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी इस बार कर सकती है, कई लोग इसे मना कर रहे थे, लेकिन आप बता रहे कि हो चुका है।
आम आदमी बिल्कुल हाँ, लगभग अलायंस लगभग तय हो चुका है।
सबसे पहले बात करना चाहूंगी कि क्या इस बार लग रहा है कि जींद में जो जिले हैं नरवाना, नरवाना जी विधानसभा सीटों को लेकर कि नरवाना में इस बार क्या माहौल लग रहा है आपको, bjp का, कांग्रेस का, किस हिसाब से, या फिर जेजेपी मजबूत दिखाई दे रही है?
विधानसभा सीट जींद की जेजेपी तो मजबूत कहीं नहीं है।
जी।
जेजेपी का जो जननायक जनता पार्टी जिस हाइप पे आई थी 2019 में, मुझे लगता है उसी तेजी से नीचे जा रही है।
हम्म। हम्म।
नरवाना से रामनिवास सुरजाखेड़ा एमएलए बने थे 2019 में जेजेपी के टिकट पर, रिजर्व सीट है। सुरजाखेड़ा साहब ने लोकसभा चुनाव में समर्थन दिया bjp को। अब उन्हें bjp में शामिल होना था आज से तीन दिन पहले, लेकिन साढ़े सात ही ऐसी लगी है उनके ऊपर कि मुझे लगता है उनके पॉलिटिकल करियर पर सारे ग्रहण लग गया।
हम्म।
दुष्कर्म का केस बन गया उन पर, रेप का, और उनकी bjp में एंट्री भी नहीं हुई। अब नरवाना में कौन? तुमने भी कहा कि नरवाना तो जननायक जनता पार्टी का तो मुझे लगता नहीं कि वहां कुछ है।
जी। हम्म।
मेन जो लड़ाई है कांग्रेस और bjp की लड़ाई है। हाँ, नरवाना के अंदर इंडियन नेशनल लोकदल का भी कुछ ना कुछ बात हो सकती है। तो सबसे पहले मैं बताऊं आपको नरवाना में जो bjp के कैंडिडेट अब कौन हो सकते हैं, तो बड़ी चर्चा है कृष्ण बेदी के नाम की।
हम्म।
कृष्ण बेदी शाहबाद के पहले एमएलए थे और शाहबाद में मुझे लगता है उनकी बात बन नहीं रही, इसलिए वो रिशिफलिंग बहुत होती है राजनीति के अंदर, तो वो शिफ्ट हो रहे हैं इधर नरवाना में।
जिस, जिस और फायदा लगे उस ओर।
बिल्कुल, जहां दिखी तरी वहीं बिछा दी दरी, ये नेताओं के लिए खास बात है।
हम्म।
तो नरवाना पहुंचने की बात चल रही है कृष्ण बेदी की। कृष्ण बेदी का बता दूं कि जो मनोहर पार्ट वन की सरकार थी उसमें मंत्री थे, और मनोहर पार्ट टू की सरकार में वो पॉलिटिकल सेक्रेटरी थे मनोहर लाल के, नायब सैनी के नहीं हुए।
हम्म।
रिजाइन दिया उन्होंने राजनीति करने के लिए। मुझे लग रहा है कि वो नरवाना में मुफीद हो सकते हैं, नरवाना उनको भेजा जा सकता है।
हम्म।
अगर मैं कांग्रेस की बात करूं तो कांग्रेस से विद्या रानी जो पिछले इलेक्शन में कैंडिडेट थी, विद्या रानी का नाम लगभग फाइनल है। तो ये दोनों नाम विद्या रानी वर्सेस कृष्ण बेदी। कांग्रेस से हालांकि लिस्ट शायद आज आ जाए या कल आ जाए, वो आ जाएंगी, लेकिन देखना जो हम नाम बता रहे हैं ये दोनों नाम आ सकते हैं, विद्या रानी कांग्रेस से और bjp से कृष्ण बेदी। इंडियन नेशनल लोकदल का जिक्र मैं इसलिए कर रहा था कि नरवाना के ही हैं संदीप लोढ़, वो इलेक्शन लड़े थे लोकसभा का सिरसा से, और अभय सिंह चौटाला से भी ज़्यादा वोट ली उन्होंने। संदीप लोढ़ का नाम भी है। तो ये तो नरवाना विधानसभा सीट की बात है और मुझे लगता है सीधी फाइट होगी कांग्रेस और bjp की।
कांग्रेस और bjp की फाइट तो वैसे पूरे प्रदेश में देखने को मिल रही है, अन्य पार्टियों को छोड़कर भी इन दोनों के ही बीच चुनावी टक्कर।
पूरे हरियाणा में होगी, बाकी वोट कटवाएं।
हम्म। इसके बाद अगर बात करूं तो जैसे आपने बताया नरवाना की, आगे बढ़ते हैं और बात करूं सफीदों विधानसभा सीट की, तो उस पर आपको क्या लग रहा है?
सफीदों विधानसभा सीट से, सफीदों एक ऐसी सीट है जब 2014 में जब मनोहर पार्ट वन की सरकार थी, जब जाट आरक्षण को लेकर के जो भी बवाल हुआ था तो सफीदों में भी उसका पूरा असर था।
हम्म।
और सफीदों से आजकल जो एमएलए हैं वो सुभाष गंगोली, सुभाष देशवाल है, वैसे उनके गांव का नाम शायद गंगोली होगा तो सुभाष गंगोली लिखते हैं।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि सफीदों से अब भी कैंडिडेट वही होंगे कांग्रेस के। अगर मैं bjp की बात करूं तो bjp में यहाँ पर बचन सिंह आर्य का बड़ा नाम है, पूर्व मंत्री रहे हैं, कई बार एमएलए रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है बचन सिंह आर्य को टिकट bjp नहीं दे रही।
हम्म।
मुझे लगता है bjp जो टिकट दे सकती है वो है जसवीर देशवाल, उनका नाम ज़्यादा है यहाँ पर सफीदों में। जसवीर देशवाल का नाम, क्योंकि देशवाल खाप का वैसे विधानसभा क्षेत्र है ये, अगर जसवीर देशवाल को टिकट मिलता है तो उस कंडीशन में या चुनाव लड़ सकते हैं बचन सिंह आर्य इंडिपेंडेंट। एक नाम और भी है यहाँ पर सफीदों में, वो नाम है राजवीर रोहिला का। चंडीगढ़ में उनकी ठीक ठाक और रहा है, पोस्टिंग रही है। जवाहर यादव उनको लेके आए थे भारतीय जनता पार्टी के नज़दीक।
हम्म।
अगर किसी नॉन जाट को टिकट जाती है तो फिर मुझे लगता है कि वो राजवीर रोहिला हो सकते हैं। वैसे नंबर वन पे जो नाम मेरी नज़र में bjp का है वो जसवीर देशवाल, यानी कि देशवाल वर्सेस देशवाल चुनाव हो सकता है। बचन सिंह आर्य बीच में इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ सकते हैं, क्योंकि वो कई दिनों से कह रहे हैं कि आखिरी चुनाव है मेरा और चुनाव लड़ना है मुझे ये, इसलिए सफीदों मान के चलें तो इन दोनों के बीच में मुकाबला रहेगा। वैसे सफीदों में असर रहेगा उनका, जो सतपाल ब्रह्मचारी हैं सांसद, वो सफीदों के ही हैं और सफीदों विधानसभा में उनको बढ़त भी मिली थी।
हम्म। हम्म।
मैं आपको बताता यहाँ एक बात और जोड़ दूं, जो हम बात कर रहे थे जींद जिले की विधानसभाओं की, 19 के चुनाव में तीन सीटें मैंने बताया जेजेपी को मिली, एक bjp को मिली और एक कांग्रेस को मिली।
जी। हम्म।
अभी जो लोकसभा का चुनाव हुआ तो जो सोनीपत विधानसभा लोकसभा में सीटें आती हैं तीन, एक केवल जींद ऐसी थी जहां bjp आगे रही लगभग 8000 वोट से, और बाकी दो सीटों पर सफीदों भी और जुलाना भी, यहाँ कांग्रेस आगे रही। नरवाना में भी कांग्रेस आगे रही।
और उचाना में भी कांग्रेस आगे रही। तो यानी कि विधानसभा में जहां कांग्रेस डाउन थी, 24 आते आते, 24 के लोकसभा चुनाव आते आते कांग्रेस अप हो गई।
हम्म।
सफीदों में मुझे लगता है देशवाल वर्सेस देशवाल, सुभाष गंगोली वर्सेस जसबीर देशवाल और बचन सिंह आर्य मुझे लगता है इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के तौर पे मैदान में दिख सकते हैं। जी
जुलाना की आपने बात की, जुलाना में क्या लग रहा है आपको कि इस बार क्या होता नजर आ रहा है, किस ओर लोगों का झुकाव ज्यादा है?
हम्म दस एमएलए बने थे जननायक जनता पार्टी के, जेजेपी के, एक एमएलए जुलाना से भी थे।
हम्म। हम्म।
दस में से सात छोड़ के जा चुके हैं जेजेपी को। तीन जो रह गए हैं उनमें दोनों तो माँ बेटा हैं, नैना और उनका बेटा दुष्यंत यानी कि नयनतारा, और तीसरे रह गए हैं अमरजीत ढांडा।
हम्म।
ढांडा साहब भी यहाँ के विधायक हैं जुलाना के, जेजेपी से विधायक बने थे और मैं समझता हूँ कि बिल्कुल निष्ठावान आदमी है कि जहाँ से चुन के गए थे उन्हीं के साथ हैं अंत तक भी। जुलाना से जेजेपी कैंडिडेट मुझे लगता है अब भी ढांडा होंगे। निष्ठा उनकी काम आ नहीं रही, मुझे लगता नहीं कि लोग उन्हें चुनेंगे। मुझे लगता है उनका जुलाना में उनका असर नहीं है। अब बात आ जाती है कि bjp से कौन और कांग्रेस से कौन।
जी। कांग्रेस से कौन?
तो जुलाना से जो bjp से कैंडिडेट हो सकते हैं, अच्छा बताऊं मैं आपको, जैसे अलायंस हुआ आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का, बड़ी चर्चा है कि समाजवादी पार्टी और कांग्रेस का भी अलायंस हो सकता है।
हम्म।
अभी दो विधानसभा सीटों की चर्चा है कि दो विधानसभा सीटें समाजवादी पार्टी को दे सकती है कांग्रेस।
हम्म।
अगर ये हुआ तो एक जुलाना होगी उनमें। संजय लाठर हैं, अखिलेश यादव के बहुत नज़दीकी हैं, उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव का काम संभालते हैं।
हम्म।
संजय यार लाठर के बेटे हैं आदित्य। अगर ऐसा हुआ तो फिर उस कंडीशन में कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट जो हो सकते हैं, ज्वाइंट कैंडिडेट, वो आदित्य लाठर हो सकते हैं। और अगर मैं bjp की बात करूं तो bjp में एक नाम चला था बीच में जोगीराम सिहाग का भी।
हम्म।
जोगीराम सिहाग बरवाला के विधायक हैं, जेजेपी के विधायक थे। बरवाला से जो उन्होंने विधायक बने और उसके बाद में अब उन्होंने bjp ज्वाइन कर ली। एक चर्चा ये भी है कि बरवाला में bjp उतार रही है वेद नारंग को। उस कंडीशन में चर्चा ये है कि बरवाला से भेज सकते हैं जोगीराम सिहाग को। लेकिन ये सूत्रों की बात है, मुझे लगता है कि bjp यहाँ पर अपने कैडर के आदमी को लाएगी। सुरेंद्र लाठर हैं, रिटायर्ड आईएएस हैं वो और कमिश्नर थे।
हम्म।
मुझे लगता है कि सुरेंद्र लाठर का नाम ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो अगर जेजेपी की बात करें तो अमरजीत ढांडा तय है, कोई गुंजाइश नहीं है उन कैंडिडेट होने में।
जी।
और मुझे लगता है मैं भविष्यवाणी कर दूं, मुझे कोई गुंजाइश नहीं लग रही उनके चुनाव जीतने की, कोई गुंजाइश नहीं है, वो चुनाव लूज करेंगे। यहाँ भी bjp और कांग्रेस का चुनाव होगा और लाठर वर्सेस लाठर भी हो सकता है, सुरेंद्र लाठर वर्सेस संजय लाठर के बेटे आदित्य लाठर।
हम्म।
एक परसेंट संभावना है कि जोगीराम सिहाग को कहीं एडजस्ट करना हो तो शायद उनको यहाँ ले आए।
देखिए, जिस तरह से हम बता रहे हैं सर, और अगर आपको भी लग रहा है कि यही लोग, इन लोगों को ही टिकट मिल सकती है या फिर कहीं ना कहीं कमजोर होते नजर आ रहे हैं, और अगर हमारे बताई हुई, जैसे उन्होंने बताया, अगर वो सही निकलता है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि क्या ये जो भविष्यवाणी आज हमने Desh Rojana के माध्यम से की वो सच है या फिर कोई और।
बिल्कुल अगर सही लगे तो भी बताएं, गलत लगे तो भी बताएं।
जी, अब अगले सीट की तरफ बढ़ते हैं, उचाना लोकसभा विधानसभा सीट की बात करेंगे सर।
चलिए, हॉट विधानसभा सीट है, बिल्कुल गर्म रही पूरे पांच साल।
बिल्कुल, हाँ, हम्म
उचाना से एमएलए बने दुष्यंत चौटाला, चुनाव हारी प्रेमलता।
हम्म
प्रेमलता कैंडिडेट थी bjp की और दुष्यंत चौटाला कैंडिडेट थे जेजेपी के, अपनी पार्टी के मुखिया थे, घर के सरदार।
हम्म
दस एमएलए बन गए, सरकार की सत्ता की चाबी मिल गई और सत्ता की चाबी लेकर के ताला खोला चंडीगढ़ का और डिप्टी सीएम की कुर्सी पर बैठ गए दुष्यंत चौटाला, या बैठा दिया bjp ने उनको।
हम्म
पौने पाँच साल लगभग डिप्टी सीएम रहे। बाद में उनको अपने गली से बाहर कर दिया एकदम से bjp ने। पता भी नहीं चला दुष्यंत चौटाला को कि ये सुबह क्या हुआ कि रात को तो गठबंधन की बात कर रहे थे 11 मार्च 2024 और 11-12 मार्च 2024 सुबह होते होते बड़े बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले, ऐसे दुष्यंत चौटाला रुखसत हो गए।
हम्म
आजकल बड़े शेरो शायरी कर रहे हैं उन पर, नायब सिंह सैनी पर, सब पर सब पर कर रहे हैं शेरो शायरी खूब, अपने एमएलएस भी, भी कर रहे हैं।
बिल्कुल, सीएम को कटी पतंग बता रहे हैं। हम्म हम्म हम्म
किरण, बताऊं तुम्हें मैं कि दुष्यंत चौटाला पहला चुनाव यहाँ पर हार गए थे एमएलए का, दूसरा चुनाव यहाँ पर 2019 का जीत गए।
हम्म
इस चुनाव को जीतने के बाद में, यानी कि 2019 का जो चुनाव दुष्यंत चौटाला जीते, उसके बाद ही टसल सारी शुरू हुई बीजे bjp की और जेजेपी की, प्लस उचाना की।
हम्म
वीरेंद्र सिंह को रास नहीं आ रहा था कि दुष्यंत चौटाला, जिन्होंने उनकी बीवी को हरा दिया, अब वो डिप्टी सीएम बन के राज करें। पर हुआ वही जो मंजूर था, सब चलता रहा, गठबंधन टूट गया। अब आजकल दुष्यंत चौटाला चौधरी वीरेंद्र सिंह को भी कह रहे हैं, बांगड़ की धरती है ये, और बांगड़ चौधरी के नाम से मशहूर हैं चौधरी वीरेंद्र सिंह।
हम्म वीरेंद्र
दुष्यंत चौटाला कह रहे हैं उनसे कि कभी तो आप कहते थे मैं लड़ूंगा, कभी कहते थे मेरी धर्मपत्नी लड़ेंगी महिला सीट, अब कह रहे हैं बृजेंद्र सिंह। तो दुष्यंत चौटाला अपनी पार्टी के कैंडिडेट तय हैं, जेजेपी से वो चुनाव लड़ेंगे और आजकल खूब प्रचार प्रचार कर रहे हैं, जा भी रहे हैं, कह रहे हैं कि पाँच सितंबर को, यानी कि कल जो कल ही नॉमिनेशन कर देंगे उचाना में, वो पहला नॉमिनेशन हो जाएगा।
हम्म जी हाँ,
मुझे लगता है कांग्रेस के कैंडिडेट भी यहाँ लगभग तय हैं बृजेंद्र सिंह, जो पूर्व सांसद हैं, उनका टिकट मुझे लग रहा है उनका भी कंफर्म है। लड़ाई है दुष्यंत चौटाला और बृजेंद्र सिंह की। अगर इन दोनों की लड़ाई पहले बात बताऊं तो मुझे लगता है कि बृजेंद्र सिंह बहुत हावी हैं। जो लोकसभा चुनाव में हुआ, लगभग पाँच हजार से भी कम वोट मिले दुष्यंत की माताजी को। अब भीम आर्मी कितना बल देगी दुष्यंत को, ये भी देखना है।
हम्म
लेकिन जो पॉलिटिकल एनालाइज करते हैं लोग, जो राजनीतिक समीक्षक हैं, वो कह रहे हैं कि उचाना से राह आसान नहीं है दुष्यंत की। अब बात आ गई bjp की। दादा रामकुमार गौतम बने थे एमएलए नारनौंद से।
हम्म।
नारनौंद से bjp के कैंडिडेट हैं कैप्टन अभिमन्यु, एडजस्ट करना है उनको भी और एडजस्ट करना दादा को भी। रामकुमार गौतम पहला शख्स हैं, पहले आदमी हैं जिन्होंने दुष्यंत चौटाला के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया था पहले तीन, दो तीन महीने बाद ही, यानी कि जहां से एमएलए बन के गए दो तीन महीने बाद ही लताड़ना शुरू कर दिया उन्होंने दुष्यंत चौटाला को।
हम्म।
मेरी जानकारी ये है कि उचाना से रामकुमार गौतम को चुनाव लड़वा सकती है भारतीय जनता पार्टी। रामकुमार गौतम पहले भी घूमते रहे हैं चुनाव लड़ने के लिए, दो बार एमएलए बने हैं नारनौंद से।
हम्म। इस बार मौका दिया जा रहा है।
इस बार मुझे लगता है कि उनको वो नारनौंद भेज दें। एक तो बदला चुका लेंगे अपना दुष्यंत चौटाला से, जो बोला करते थे कभी गरियार ऐसे, कभी विधानसभा के कौन ऐसे, अब वो सामने आमने बोल लेंगे।
हम्म।
दूसरा, ब्राह्मण मतदाता बड़ी संख्या में है उचाना में।
हम्म।
इन दोनों जाट नेताओं के दिग्गज है दोनों जाट, दुष्यंत चौटाला और बृजेंद्र सिंह, चौटाला खानदान और बांगड़ चौधरी बीरेंद्र सिंह का परिवार।
जी। हम्म।
इनकी लड़ाई के बीच में मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी ने दादा रामकुमार गौतम को उतार सकती है चुनाव मैदान में।
हम्म।
वैसे यहाँ देवेंद्र अत्री का नाम भी पहले था, तो bjp नॉन जाट कार्ड खेलेगी और मेरी संभावना तो दादा रामकुमार गौतम की ज़्यादा है। अगर ये हुआ तो उचाना का चुनाव इस बार भी देखना बड़ा इंटरेस्टेड होगा।
अब हमने पांच विधानसभाओं में चार की तो बात कर ली, अब बात करेंगे जींद की, जो कि सबसे मुख्य और हॉट सीट भी है।
जींद विधानसभा सीट किरण डॉक्टर कृष्ण मिड्डा एमएलए हैं आजकल, हैट्रिक बना चुके हैं।
हम्म।
2019 का चुनाव वो जीते, 2014 का चुनाव उनके पिताजी जीते थे, 2017 में वहाँ पे उपचुनाव हुआ था।
हम्म।
जो जींद की विधानसभा है, यहाँ पर वैसे अगर मेजोरिटी कहूँ तो जाट मतदाता बहु, बहुमत में है, लेकिन आज तक यहाँ से केवल एक बार एक ही जाट नेता एमएलए चुना गया।
जी। हम्म।
डॉक्टर कृष्ण मिड्डा जो विधायक बने 2019 में, उससे पहले ये विधायक बने, मैंने बताया तुम्हें कि 2017 में इनके पिताजी डॉक्टर हरिचंद मिड्डा विधायक हुआ करते थे, इंडियन नेशनल लोकदल से वो विधायक बने थे।
हम्म। जी।
तो डॉक्टर मिड्डा, जो बड़े मिड्डा, डॉक्टर हरिचंद मिड्डा बाबूजी कहते थे उनको, और तुम जींद में कहीं चले जाओ, मैं भी जींद गया हूँ, डॉक्टर कृष्ण मिड्डा और बड़े बाबूजी मिड्डा जी के बारे में आप बोल दो, लोग आपको हाथ पकड़ के ले जाएंगे वहाँ।
हम्म। हम्म। मतलब इतने लोकप्रिय हैं।
इतने लोकप्रिय रहे हैं। डॉक्टर हरिचंद मिड्डा इतने लोकप्रिय थे कि वो उनको कहते थे गरीबों का डॉक्टर, यानी कि किसी को कोई प्रॉब्लम हो गई तो उनका वो चिकित्सालय चलता है, एक साइड चिकित्सालय है, सामने इनका ऑफिस है।
हम्म। हम्म।
उस चिकित्सालय भी ऑफिस बना रहता है, ऑफिस चिकित्सालय बना रहता है।
हम्म।
मतलब लोग जो आ रहे हैं, ऐसी बात होती थी कि डॉक्टर हरिचंद मिड्डा एमएलए थे, लोग एक तो बता रहे हैं अपनी शिकायत की राशन नहीं मिल रहा, दूसरा नब्ज आगे करते थे मेरी नब्ज देख लो जी।
हम्म।
तो वो डॉक्टर साहब दोनों को कर लेते थे काम। गरीबों का डॉक्टर कहते थे कि जिसके पास पैसे भी नहीं है उनका भी इलाज हो जाता था। 2009 में डॉक्टर हरिचंद मिड्डा विधायक बने वहाँ पर, 2014 में विधायक बने। उसके बाद उनका देहावसान हो गया अचानक से, दिवंग उनकी मृत्यु हो गई। 2017 के अंत में वहाँ पर विधानसभा का उपचुनाव हुआ।
हम्म।
तो उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने उनके जो बेटे डॉक्टर कृष्ण मिड्डा को इनेलो से अपनी पार्टी में शामिल करा लिया।
जी।
दौर वो था कि इंडियन नेशनल टूट करके दो हिस्सों में बढ़ चुकी थी।
हम्म।
तो चुनाव यहाँ पर लड़े इंडियन नेशनल लोकदल की पार्टी छोड़ करके और bjp में आकर के डॉक्टर कृष्ण मिड्डा उपचुनाव लड़े।
हम्म।
जेजेपी से यहाँ पर कैंडिडेट थे दिग्विजय चौटाला
हम्म।
और कांग्रेस से कैंडिडेट थे रणदीप सिंह सुरजेवाला।
जी।
उपचुनाव में दिग्विजय चौटाला को हराया डॉक्टर कृष्ण मिड्डा ने और उपचुनाव जीत गए बड़े अंतर से, बारह चौदह हजार मतों के बड़े अंतर से जीते।
हम्म।
उसके बाद 2019 का चुनाव आया, विधानसभा चुनाव, तो 2019 का चुनाव भी बड़े अंतर से जीते।
हम्म।
अभी जो लोकसभा का चुनाव हुआ, इस लोकसभा चुनाव में भी मोहनलाल बड़ौली जो कांग्रेस भाजपा के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, ये सोनीपत से कैंडिडेट थे। तो जींद जिले की जो तीन विधानसभा सीटें सोनीपत लोकसभा में जाती हैं, जींद, जुलाना और सफीदों, अकेले जींद में ही चुनाव जीते, बस सिर्फ वो दो में हारे। जींद से लगभग आठ नौ हज़ार का गैप रहा जीतने का उनका। तो मुझे लगता है कि कैंडिडेट अब भी bjp का चेहरा डॉक्टर कृष्ण मिड्डा ही है। मैं तमाम पोर्टल पर देख रहा हूँ, टीवी पर चल रहा है कि वहाँ पर जो महिपाल ढांडा का नाम जींद के लिए केवल अफवाह है। जींद से डॉक्टर कृष्ण मिड्डा लगभग तय कैंडिडेट हैं bjp के। मुकाबला कड़ा होगा, मुकाबले में उनके आएंगे।
हम्म।
अब जो अलायंस हो गया है आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का, तो जींद की विधानसभा आम आदमी पार्टी के खाते में है।
कांग्रेस, हम्म। हम्म।
यहाँ से आम आदमी पार्टी के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, छोटे लाला जी के नाम से मशहूर हुए वो। कुरुक्षेत्र लोकसभा में नवीन जिंदल को बड़े लाला जी कहा गया और सुशील गुप्ता को छोटे लाला जी कहा गया।
हम्म।
तो सुशील गुप्ता को चुनाव लड़वाया जाएगा, लगभग तय मान के चलें आप, जींद विधानसभा से आम आदमी पार्टी और कांग्रेस गठबंधन का।
हम्म।
मांगेराम गुप्ता के बाद में यहाँ पर अग्रवाल वैश्य समाज भी देख रहा है कि उनका नेता कौन आए, तो मुझे लगता है कि सुशील गुप्ता के रूप में तलाश पूरी हो जाएगी। वैसे वहाँ पे रजनीश जैन का नाम भी है, वो इलेक्शन लड़ी थी नगर परिषद का, लगभग ग्यारह बारह हज़ार के आसपास वोट भी ली थी उन्होंने आम आदमी पार्टी से।
हम्म।
तो जींद विधानसभा से मुझे लगता है कि आमने सामने की फाइट होगी। जो गठबंधन से आम आदमी पार्टी के जो कैंडिडेट होंगे वो सुशील गुप्ता और डॉक्टर कृष्ण मिड्डा से मुकाबला होगा। चुनाव रोचक होगा, देखने वाला चुनाव होगा वहाँ का।
तो देखिए, तमाम जींद की हमने विधानसभा सीटों पर चर्चा की और ये जानने की कोशिश की कि इस बार क्या लग रहा है, bjp, कांग्रेस या फिर किस और दल से जो मजबूत उम्मीदवार है वो सामने आ रहे हैं। और जिस तरह से मैंने आपको शुरुआत में ही बोला कि अगर आपको लग रहा है कि हम जो आपको बता रहे हैं कि इन लोगों की सीट तो मान लीजिए फिक्स ही है, मतलब लिस्ट में इन लोगों के नाम आना तय है, हम आपको रोज ही दिखाते रहते हैं किसी न किसी चर्चा के माध्यम से। अगर यही नाम आते हैं तो हमें जरूर बताइएगा और आगे भी इसी तरह की आपसे चर्चा करते रहेंगे। जब तक के लिए देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।
नमस्कार।